Generative AI is missing from this phone. एक सबसे बड़ा कैच जिसके बारे में कोई बोल ही नहीं रहा भाई, एंड AI के बारे में एक बहुत बड़ा कैच है। अगर S-Pen के चक्कर में फोन ले रहे हो ना भाई साहब, हम S twenty three, sorry, S twenty four ultra book कराने जा रहे हैं और उसका व्लॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं iPhone 15 Pro से।
गजब बेइज्जती है।
प्लीज स्नैप बना दी भैया ने, ये गीली हो गई।
गीली कर। भैया कार्ड कहाँ है? कार्ड।
हाँ अबे वॉलेट तो मेरी है जल्द यूपीआई कर दूंगा।
NEFT।
एक लाख पैंतालीस हजार ओनली।
सर पेमेंट मोड क्या है सर आपका?
यूपीआई।
किडनी।
मतलब one time, one time.
kidney One time है, वन टाइम।
बहुत पैसा है अपने पास।
ये टाइटेनियम ग्रे वही है ना जो बिल्कुल आईफोन जैसा दिखने में,
samsung लेने आया, कह रहे हैं एप्पल का कलर दे दो।
एप्पल जैसा कलर होना चाहिए। और नए फोन से व्लॉग बनना। पत्ती कट गया भैया, स्क्रीन गार्ड नहीं अप्लाइड है, कॉस्ट कटिंग ओपी।
फिर ऑपरेशन कराने कब जाना है?
भैया अब तो जिंदा लाश चल रही है, अब तो नहीं मुझे लग रहा कुछ बचा मेरी बॉडी पे बेचने के लिए।
तो एक काम करना ना, कंटेंट बना के मुझे दे देना, मुझे बहुत जरूरत।
कोई तरीका है भीख मांगने का?
दे देना गलत वर्ड है सर, अभी देखा मैंने कैसे अपनी किडनी दी है वहां पे, बेच देना बात अच्छी होती है। तो भाई S22 Ultra के टाइम से जब से मतलब samsung ने अपनी नोट सीरीज बंद करके S series के अंदर ही स्टाइलस घुसेड़ दिया, फ्लैगशिप फोन बना दिया, तब से हम इसके तगड़े यूजर हो चुके हैं। हमने s22 Ultra अपने चैनल पर रिव्यू कर रखा है, उसके बाद हमने s23 Ultra पे जंप मारी और पीयर प्रेशर में iPhone 15 Pro भी हमने मतलब खरीद के रिव्यू कर दिया था चैनल पे, और उस पर रिस्पॉन्स भाई एक मिलियन व्यूज हो गए उस वीडियो पे। एंड उसके बाद आया s24 Ultra और भाई 2024, I mean 2024, 2024, S24, AI, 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 सब कह रहे हैं भाई साहब फोन में क्या ही कुछ नया कर देंगे। samsung ने भी कहा भाई साहब हम भी कुछ AI वाला मामला लाते हैं, और ये कोई नॉर्मल रिव्यू वीडियो नहीं होने वाली कि हाँ भाई साहब बस Specifications डब्बा डुब्बा वो वाली बातचीत नहीं। तो अगर बाहरी सुंदरता शुरू करें तो यहाँ पे ज्यादा कुछ ऐसा डिफरेंस नहीं है, बस थोड़ा फ्लैट फ्लैट फोन कर दिया। अगर s23 Ultra से साइड बाय साइड कंपेयर करते हैं तो पहले हमारे सामने कर्व स्क्रीन होती थी, अब थोड़ी फ्लैट स्क्रीन मिलती है। पहले s23 Ultra में एल्यूमिनियम फ्रेम मिलता था, अब हमारे को टाइटेनियम फ्रेम मिलता है। मतलब कह रहे हैं iPhone 15 से पूरा इंस्पिरेशन ले लेंगे, मतलब फुल पावर। <laughs> बाकी फोन का डिजाइन हमारे को थोड़ा सा बॉक्सी मिलता है, पहले थोड़ा सा कर्वी डिजाइन होता था, और इन हैंड फील जो है वो थोड़ी सी ज्यादा कंफर्टेबल हो गई है। वैसे s23 Ultra भी अपने आप में कंफर्टेबल ही था, लेकिन अगर हार्श रियलिटी की बात करें, इतना महंगा फोन को यूज करेगा वो बिना कवर के वैसे भी यूज नहीं करने वाला। मैं भी यूज नहीं करता, तो s23 के बाद चाहे आप s24 ले लो या मतलब दोनों पकड़ लो, एकदम हाथ में एक ही जैसी फील देंगे कवर के साथ। और हाँ, यहाँ पे हमारे को S-Pen में भी डिफरेंस मिलता है। पहले हमारे को S-Pen का कलर ब्लैक मिलता था, लेकिन अब जो S-Pen का कलर है ना वो हमारे को फोन के कलर के हिसाब से मिलता है। और भाई जिंदगी में जैसे कि प्रोटेक्शन बहुत जरूरी है, यहाँ पे हमारे को प्रोटेक्शन तगड़ी मिलती है। गोरिल्ला ग्लास आर्मर का यहाँ पे सपोर्ट मिलता है, तो फोन आपका गिर जाए मैं नहीं गिराने वाला भाई साहब, किडनी बेच के फोन लाया, ऐसा थोड़ी बात होती है, मतलब गिर के तोड़ देंगे। और एक सबसे बड़ा डिफरेंस जो S24 Ultra ने क्रिएट किया है वो है स्क्रीन रिफ्लेक्शन के मामले में। जैसे कि आप अपने सामने देख सकते हो s24 Ultra के ऊपर कितनी कम ग्लेयर हमारे को दिखाई दे रही है as compare to s23 Ultra, या फिर आप कोई भी फोन कंपेयर करो इसके ऊपर सबसे कम ग्लेयर दिखाई देती है, जो कि काफी बड़ा अपग्रेड है। लेकिन एक सबसे बड़ा कैच जिसके बारे में कोई बोल ही नहीं रहा, भाई इतना महंगा फोन आप बिना स्क्रीन गार्ड के चलाओगे क्या? और स्क्रीन गार्ड लगाते वो रिफ्लेक्शन जैसी नॉर्मली होती है वैसी ही दिखाई देती है। तो फिर ये जो एंटी रिफ्लेक्टिव कोटिंग वाला पार्ट है वो तो नॉर्मल जनता के तो किसी काम में रहा नहीं ना। आपका क्या मानना है इस बारे में मेरे को कमेंट करके जरूर बताना। और ये फोन हमारा I P sixty eight rated है, तो पानी के अंदर घुसाओ, पानी के अंदर जाके वीडियो रिकॉर्डिंग करो, एकदम झरने के नीचे, जहां मर्जी, खराब नहीं होगा। और इस बार बी रोल के लिए हमने भिगाया भाई साहब, खराब नहीं हुआ। तो भाई स्टार्ट कर लेते हैं सबसे हाईलाइटिंग पार्ट के बारे में जो S24 series में है, जो कि है भाई साहब AI। And AI के बारे में एक बहुत बड़ा कैच है जिसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा, और samsung ने बहुत ही स्मार्ट तरीके से मार्केट में निकाल भी दी वो बात। अभी बताते हैं, पहले फीचर्स तो दिखा दूं। तो भाई AI के सारे फीचर्स पे जंप मारने से पहले इसके एडवांस फीचर्स में अगर आप जाते हो और यहाँ पे एडवांस इंटेलिजेंस में अगर आप जाते हो तो यहाँ पे हमारे को सारे AI फीचर्स के हाईलाइट्स मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे प्रोसेस डेटा को भी आप ऑन ऑफ कर सकते हो कि ऑनलाइन प्रोसेस करना है या ऑफलाइन प्रोसेस करना है। वैसे इसमें से काफी ऐप्स ऑनलाइन प्रोसेस करती हैं, काफी ऑफलाइन भी कर जाती है। Generative Wallpaper हमारे को इसके अंदर मिल जाएंगे। इसके अंदर आप अपना वॉलपेपर बना सकते हो। फॉर एग्जाम्पल नाइट का यहाँ पे वॉलपेपर मिल जाएगा। नाइट में हमारे को डिफरेंट एक स्टेटमेंट मिल रहा है, जैसे यहाँ पे ग्रे है, ग्रे को आप चेंज करके ब्लू कर दो। उसके अलावा डिस्टेंट माउंटेन रेंज है और यहाँ पे इसकी जगह रिवर कर दो और आइस की जगह कोरल रीफ कर दो। यहाँ पे तीन से चार सेकंड लगते हैं और हमारा वॉलपेपर तैयार। और एक ही नहीं भाई साहब, अलग अलग वॉलपेपर तैयार हो गए। और भाई सबसे तगड़ा Circle To Search वाला, जैसे हमने यहाँ पे camera खोला और ये सोनी का ढक्कन हमारे camera के सामने है। जस्ट हमारे को ये वाला पार्ट होल्ड करके रखना है और यहाँ पे जो भी चीज आपकी स्क्रीन पे है उसको आप सर्कल कर दो एंड उसकी सारी डिटेल्स आपको ऑनलाइन मिल जाएगी। और ये फोन के किसी भी पार्ट में चलता है। यहाँ पे इंस्टाग्राम पे गया तो इंस्टाग्राम के बारे में डिटेल्स आ गई। अब जैसे यहाँ पे मेरी फोटो है, इसके ऊपर मैं होल्ड करता हूँ और अपने चश्मे के ऊपर अगर मैं सर्कल करता हूँ तो यहाँ पे इसने दिखा दिया भाई साहब लेंस कार्ड का फ्रेम हमने लगा रखा है। देख रहे हो भाई साहब कितना एडवांस मामला हो चुका है। और ये इतना ज्यादा भी एडवांस नहीं है, ये गूगल लेंस को ही यूज कर रहा है। गूगल लेंस की डेडिकेटेड एप्लीकेशन हमारे को मिल जाती है एंड इस एप्लीकेशन के अंदर भी सेम ही चीज होती है, बस अब ये इन्होंने इंटीग्रेट कर दिया कि आप कहीं पे भी फोन में सर्कल कर सकते हो। पहले गूगल लेंस में क्या था, कैमरे के थ्रू हमारे को सर्च करना पड़ता था, तो मतलब एक samsung ने स्टेप लिया है उस चीज को इंटीग्रेट करने में। और भाई यहाँ पे AI Editing के फीचर्स हमारे को मिल जाते हैं। कोई भी फोटो को आप एडिट करोगे गैलरी वाली ऐप में, गैलरी की ऐप जो samsung की ऑफिशियल ऐप है, इसके अंदर हम एडिट का फीचर प्रेस करेंगे ना तो यहाँ पे हमारे को थ्री स्टार फीचर मिलेगा। ये है गैलेक्सी का AI Editing feature. For example ये पी एस वन आ रहा है इस फोटो में और यहाँ पे इसको टैप एंड होल्ड करना है एंड यहाँ पे आप इसको डिलीट कर सकते हो और जनरेट जैसे ही आप दबाओगे यहाँ पे टेन टू फिफ्टीन सेकंड्स हमारे लगे और ये इमेज हट चुकी है और यहाँ पे क्रिएट कर दिया। मतलब पहले हमारी फोटो कुछ ऐसी थी और अब यहाँ पे हमारा पी एस वन गायब है। और इसमें सिर्फ चीज रिमूव भी नहीं कर सकते, अगर कोई चीज को मूव भी करना हो अपनी जगह से तो आप उसको होल्ड करके यहाँ पे मूव भी कर सकते हो। और या अगर किसी एलिमेंट का साइज हमें इंक्रीज करना हो तो वो भी हम यहाँ पे कर सकते हैं। एंड अगर यहाँ पे हमारे को फोटो कोई एडजस्ट करनी हो और यहाँ पे साइड्स गायब हो चुकी है, यहाँ पे अगर मैं साइड्स को जनरेट करूंगा ना, पहले ऐसी थी और अब ऐसी है, क्या बढ़िया लग रही है, जस्ट लाइक एडोबी फायरफ्लाई। और इसका जो AI फीचर है वो फोटोज तक ही नहीं है, यहाँ पे वीडियोस में भी है। यहाँ पे हमने एक वीडियो शूट करके फोर के थर्टी एफपीएस पर और हम जैसे इसको होल्ड करेंगे और यहाँ पे थर्टी एफपीएस की वीडियो को भी स्लो कर देता है। यूजुअली थर्टी एफपीएस वाली वीडियो स्लो करके ना काफी जिटरी हो जाती है, तो AI generated frames ही ऐड कर देता है। और यहाँ पे हम इस वीडियो को एडिट कर सकते हैं और इसके अंदर हमारे को स्लो मोशन का ऑप्शन मिलता है वन बाय फोर वाला। एंड यहाँ पे हम प्ले कर रहे हैं, AI generated फ्रेम्स इसके अंदर डालेंगे जिसकी वजह से हमारे को चीज काफी स्मूथ दिखाई देती है। ये मतलब सोशल मीडिया में काफी काम आ जाती है। और यहाँ पे AI फीचर्स हमारे को चैटिंग में मिल जाएंगे। यहाँ पे हमारे को चैट ट्रांसलेशन फीचर मिलता है। ऊपर यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर देता हूँ इंग्लिश और सामने वाले का सेलेक्ट कर देता हूँ हिंदी। अब जैसे हम यहाँ पे लिखते हैं हेलो ब्रो how are you, और यहाँ पे भाई इसने पूरा हिंदी में कन्वर्ट कर दिया, हेलो भाई आप कैसे हो। लेकिन यहाँ पे एक कैच है, हमारी जो अपनी कस्टम लैंग्वेज है ना कि और भाई क्या हाल है, अब ये तो इंग्लिश में हो गया ना, लेकिन है ये हिंदी। अब इसने और भाई क्या को ऐसे कन्वर्ट कर दिया, तो ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है, आप किस तरीके से टाइप करते हो। जैसे अब अगर यहाँ पे लिखते हैं आ रहा है क्या भाई, तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने इंग्लिश में लिखा था, उसको एग्जैक्टली इसने हिंदी में कन्वर्ट कर दिया। कई जगह सही से काम करता है, कई जगह सही से काम नहीं करता। और इसके अंदर एक और फीचर है राइटिंग स्टाइल का। यहाँ पे हम जैसे कुछ टाइप करते हैं ना, हे ब्रो व्हाट्सअप, तो यहाँ पे अगर हम इसके AI फीचर के अंदर जाएंगे और राइटिंग स्टाइल सेलेक्ट करेंगे तो ये उस चीज को कन्वर्ट करके हमारे को अलग अलग तरीके से दिखा देगा। जैसे ओरिजिनल तो ये था, प्रोफेशनली अगर किसी को पूछना है तो ऐसे लिख सकते हो, कैजुअली ये हो गया, सोशल मीडिया पर डालना है, ऐसे आप अपने इसको मेल्स में यूज कर सकते हो। और तीसरा फीचर हमारे को स्पेलिंग और ग्रामर मिस्टेक का मिल जाता है। यहाँ पे हम बड़ा सा कोई भी पैराग्राफ डाल देते हैं जिसके अंदर मल्टीपल ग्रामेटिकल मिस्टेक्स हैं, मल्टीपल स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं, उसको ये आइडेंटिफाई करके खुद से एडिट करके दिखा देता है कि कहां कहां गलती थी। तो भाई अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल और फोन से बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंटली मैसेजेस या मेल्स वगैरह टाइप करते हो, ये सारी चीजें उसमें काफी काम आएंगी। या आपके कोई क्लाइंट्स वगैरह हैं, फॉरेन के क्लाइंट्स हैं, वो अपनी लैंग्वेज में बात कर रहे हैं और इधर आपको ट्रांसलेशन समझ नहीं आ रहा, आपको कुछ भेजना है उन्हीं की लैंग्वेज में, तो ट्रांसलेशन वाला फीचर आप वहां पे भी यूज कर सकते हो। मतलब काफी यूजफुल है, काफी लिमिटेड ऑडियंस के लिए। डेली यूज में चीजें काम नहीं आती, मतलब जैसे मेरे काम में नहीं आई, नहीं आई तो नहीं आई। और इस फोन की नोट्स वाली ऐप में भी हमारे को एआई फीचर्स मिल जाते हैं। जैसे आपने कुछ टेढ़ा लिख दिया और यहाँ पे ये वाला आइकन आप प्रेस करोगे तो उसको अलाइन आप कर सकते हो, लाइक मतलब स्ट्रेट हो जाएगा वहां पे वो। और आप कुछ भी नोट्स में लिखोगे तो आप उसको टेक्स्ट में भी कन्वर्ट कर सकते हो। वैसे ये फीचर एआई का नहीं है, ये फीचर पहले भी अवेलेबल था, आप S23 ultra में भी यूज कर सकते थे। और इसकी नोट्स ऐप के अंदर भी हमारे को एआई फीचर मिलते हैं। जैसे यहाँ पे इसको टैप करोगे तो यहाँ पे ऑटो फॉर्मेट आ गया, समराइज, करेक्ट स्पेलिंग, ट्रांसलेशन, वही सारी चीजें हमारे को इसके अंदर मिलेंगी। कुछ भी आपसे गलत हो जाए तो यहाँ से आप इसकी हेल्प ले सकते हो। और भाई एआई फीचर्स हमारे को samsung के ब्राउजर के अंदर मिल जाएंगे। जो samsung का इंटरनेट ब्राउजर है ना, जैसे हमने इसके अंदर S24 ultra का पेज खोल रखा है और उसके अंदर दुनिया भर की इंफॉर्मेशन है, और अब इतना सारा कुछ मेरा पढ़ने का मन नहीं है। यहाँ पे एआई वाले फीचर पे मैं टैप करूंगा और इस पूरे पेज को मैं समराइज भी कर सकता हूँ, ट्रांसलेट भी कर सकता हूँ। यहाँ पे जैसे ट्रांसलेट पे हमने टैप किया और यहाँ पे हमने इसकी लैंग्वेज को सेलेक्ट कर दिया हिंदी, और यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी इंग्लिश में लिखा हुआ था वो सब का सब हिंदी में कन्वर्ट हो चुका है एकदम प्रिसाइजली। और अगर यहाँ पे हम समराइज दबाते हैं इस पूरे पेज को, और भाई तीन से चार सेकंड में इसने हमारे को समराइज करके दे दिया कि भाई S24 ultra क्या है, क्या उसकी Specifications है, जितना हमारे को नॉलेज चाहिए। मतलब ऐसा नहीं है कि सारी दे दी उसने पेज से निकाल के, बट ये जिसके बारे में पेज है, जिसके बारे में हमने विजिट करा है, वो इसने काफी हद तक दिखा दिया। और यहाँ पे हम इसको भी ट्रांसलेट कर सकते हैं, अलग अलग लैंग्वेजेस के ऑप्शन हमारे को मिल जाएंगे। यहाँ पे दो एडेड है और बाकी ऐड करनी हो तो अपने देश के हिसाब से आप ऐड कर सकते हो। और भाई सबसे तगड़ा फीचर लाइव Call Assist का, यहाँ पे आप सामने वाले किसी भी बंदे से, किसी भी लैंग्वेज वाले बंदे से बात कर सकते हो, चाहे आपको वो लैंग्वेज आती हो चाहे नहीं आती हो। लाइव दिखाता हूँ। यहाँ पे Call Assist का ऑप्शन हमारे को मिलेगा। जैसे हम इसको प्रेस करेंगे ना, यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं। एक तो टेक्स्ट कॉल वाला मिलता है, ये फीचर हमारे को पहले भी मिलता था, ये बिक्सबी के अंदर भी हमारे को मिलता था। जैसे कॉल you later tap करा हमने यहाँ पे,
I can't talk right Now. I'll call you back later.
तो जो यहाँ पे हम यहाँ पे टाइप करेंगे तो वो यहाँ पे हमारे टेक्स्ट में सुनाई देगा। ये फीचर आप S23 ultra पे भी यूज कर सकते हो, लेकिन मेन है लाइव ट्रांसलेशन वाला। यहाँ पे लाइव ट्रांसलेशन में आप जाओगे ना
Hello. This call is being translated and live captioned.
तो ये पहले ही बता देगा दूसरे वाले बंदे को कि भाई ट्रांसलेशन वाली कॉल है, ये नॉर्मल कॉल नहीं है। और यहाँ पे हम लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे अदर पर्सन की क्या लैंग्वेज है वो हम यहाँ पे सेट कर पाएंगे। उसके बाद हम जो भी बोलेंगे उसको ये कन्वर्ट करके इंग्लिश में सामने वाले को एज अ रिकॉर्डेड साउंड सुनाई देती है, मतलब हमारी आवाज में नहीं जाएगा, जैसे कोई रोबोट बोलता है ना वैसा सुनाई देगा सामने वाले को। एंड ये इतना एक्यूरेटली काम नहीं करता अगर आप इनफॉर्मली बोलते हो। अगर आप एक एक वर्ड बहुत प्रिसाइजली और बहुत क्लियरली बोलोगे ना तब तो ट्रांसलेशन बहुत क्लियर होती है, लेकिन अगर आप नॉर्मली ऐसे फास्ट फास्ट बोलते हैं, जैसे नॉर्मली हम लोगों से बात करते हैं, उसके अंदर ये कुछ वर्ड्स को कुछ ही समझ बैठता है, मतलब आपका मैसेज गलत ही ट्रांसलेट होकर पहुंच जाएगा सामने वाले को, अगर सामने वाला कोई फॉरेनर है और आप लगे पड़े हो हिंदी में। वैसे अगर आप इंग्लिश में बात करोगे ना तो वो ज्यादा प्रिसाइजली काम करता है, हमने ट्राई करके देखा था, एकदम बढ़िया चलता है। और इसके Voice Recorder में भी हमारे को AI फीचर मिलता है, जैसे ट्रांसक्रिप्ट का हो गया, हम जो भी बोलेंगे वो सब लिख के देगा। ट्राई करके देखेंगे। हेलो सर, क्या हाल है?
सर हाल बुरे।
वही चमड़ी वही खाल है।
तो सर मैं आपसे पूछना चाहूंगा S24 Ultra के बारे में आपका क्या कहना है?
सर मेरे पास दो किडनी है, मैं दोनों को सही सलामत रखना चाहता हूँ।
सर आपका क्या कहना है S24 Ultra के बारे में?
बढ़िया लग रहा, गिफ्ट दे दो।
भीख ही मांग लो सर जगह।
क्या रे भिकमंगिया?
तो यहाँ पे 33 सेकंड्स की हमारी रिकॉर्डिंग हुई है और इसको हम जैसे ट्रांसक्राइब दबाएंगे ना, और यहाँ पे हमारे को लैंग्वेजेस के ऑप्शन मिलते हैं। तो भाई आप देख सकते हो क्या बढ़िया तरीके से इसने एकदम मतलब यहाँ पे कन्वर्ट कर दिया है। एक बार प्ले भी करके दिखाता हूँ। हेलो सर, क्या हाल है?
हाल बुरे।
वही चमड़ी वही खाल है।
तो सर मैं आपसे पूछना चाहूंगा S24 Ultra के बारे में आपका क्या कहना है? भाई क्या एक्यूरेटली ये रिकॉर्ड करके और एकदम बिल्कुल टेक्स्ट फॉर्म में हमारे को दे रहा है। एंड चाहता हूँ इसकी हम समरी भी बना सकते हैं। आपने बहुत सारे लोगों की आवाज रिकॉर्ड कर लिया, उसकी समरी चाहिए, कोई इवेंट वगैरह आप अटेंड करते हो, जैसे S24 Ultra के बारे में बात करी तो यहाँ पे S24 Ultra के बारे में चर्चा और दोनों किडनी की <laughs> सही सलामत रखना चाहता हूँ और गेमिंग के लिए बढ़िया फोन चाहिए। ये फीचर वहां पे काम आ सकता है, जैसे मैं काफी इवेंट्स वगैरह में ट्रैवल करता हूँ, वहां पे अलग अलग तरीके के लोग होते हैं, कोई हिंदी में बात कर रहा है, कोई इंग्लिश में बात कर रहा है, कोई किसी और लैंग्वेज में बात कर रहा है। मैं सारी चीजों को फोन पे रिकॉर्ड कर सकता हूँ और उसको ट्रांसक्रिप्ट कर सकता हूँ बाद में अपने काम के लिए कि मेरे को कोई वीडियो शूट करनी है, कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है तो वो इससे निकल जाएगी अगर मैं एट the spot नहीं सुन पाया तो। ये फीचर भी मतलब काफी लिमिटेड लोगों को टारगेट करने वाला है, ऐसे मतलब हर किसी के काम नहीं आने वाला ये। पर भाई एक सबसे बड़ा AI फीचर जो मेरे को मिसिंग लगा वो लगा चैट बॉट वाला। जैसे हम चैट जीपीटी यूज करते हैं, कुछ भी वहां पर टाइप करा एकदम से रिजल्ट मिल गया हमारे को, ऐसा कोई फीचर फोन के अंदर नहीं है। सारे ऐप बेस्ड फीचर है, मतलब कुछ चल रहा है उसके अंदर AI यूज हो जाएगा, आप अपने एंड से कुछ निकाल नहीं सकते। जैसे Generative Wallpaper वाला है, उसके अंदर हम टाइप नहीं कर सकते ना कि भाई dog playing in a pool with a ball या ऐसा कुछ करके उसके बाद इमेज वो निकाल के दे, अपनी तरफ से कुछ क्रिएट नहीं कर सकते। और मेरे हिसाब से AI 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 बोला हुआ है, Generative AI is missing from this phone. And ये सारे AI फीचर्स आपके कितने काम के हैं मेरे को कमेंट करके जरूर बताना कि आपको ये अपने फोन में मिलेंगे तो आप डेली लाइफ में आप कितना इनको यूज करोगे। एंड एक सबसे बड़ा कैच, ये सारे AI फीचर्स सिर्फ 2025 के एंड तक ही फ्री हैं, जो samsung ने ऑफिशियली बताया और बहुत सारे सोर्सेज में खुला खुला लिखा हुआ है कि भाई 2025 के बाद आपको इन AI फीचर्स के लिए पे करना पड़ सकता है। भाई जिस चीज के लिए फोन को एडवर्टाइज करा जा रहा है कि AI वाला फोन, AI वाला फोन, AI वाला फोन, हम उसके लिए पैसे भी दे रहे हैं भाई। एक लाख चालीस हजार का फोन है, एक लाख चालीस हजार रुपए में जो फीचर्स हैं जो एडवर्टाइज करके आपको दिए जा रहे हैं वो फीचर्स आपको रेंट पे दिए जा रहे हैं। आपने सिर्फ दो साल का पैसा भरा है, उसके बाद आपको पैसे देने पड़ सकते हैं। मैं पड़ सकते हैं क्यों बोल रहा हूँ कि बाद में samsung ने अगर बोल दे कि नहीं नहीं, नहीं हम फ्री करेंगे लाइफ टाइम, ऐसा है वैसा है कुछ भी है, तो वो चीज चेंज भी हो सकती है। S24 ultra में अगर पैसे देके सारी चीजें चल रही हैं तो हो सकता है कि S23 ultra में भी वो पेड हो जाए 2025 के बाद, कि भाई आप पैसे दो और दूसरे फोन में भी चला लो। प्रोसेसिंग पावर ज्यादा होने की वजह से प्रोसेसिंग इंक्रीज हो सकती है, लेकिन फीचर्स तो सारे चल सकते हैं ना, तो सॉफ्टवेयर बेस्ड है ये, फोन बेस्ड नहीं है, ध्यान रखना इस चीज के बारे में। और भाई जैसे कि गैलेक्सी एस सीरीज का फोन है तो S-Pen हमारे को इसके अंदर मिलेगा। यहाँ पे सारी कलाकारी आप कर सकते हो, जैसे आपको नोट्स बनाने हो, यहाँ पे स्मार्ट सेलेक्ट का फीचर हमारे को मिल जाता है, स्क्रीन राइटिंग हम कर सकते हैं, गाना प्ले पॉज करना हो, दूर से फोटो खींचनी हो, जेस्चर वगैरह चलाने हो, इस S-Pen से दुनिया भर की चीजें हो जाती हैं। और samsung वालों को कहना है S23 ultra से भी लेटेंसी इसकी घटा दी गई है, पहले थोड़ा लेटेंसी होती थी जो कि मेरे को नहीं लगी, अब और भी कम हो गई है, तो मेरे को वैसे ही पता नहीं चल रहा, दोनों में सेम सी फीलिंग आ रही है। बट यस S-Pen हमारे को मिलेगा, आप दुनिया भर की कलाकारियां कर सकते हो अपने फोन में अगर इसको चलाने की आदत आपको पड़ जाती है तो। अगर S-Pen के चक्कर में फोन ले रहे हो ना भाई साहब, दो दिन का शौक है ये, कसम से मैंने चलाया था, आज तक नहीं चलाया उसके बाद। अगर आपके डेली लाइफ में नीड का होगा तो आप डेफिनेटली चलाओगे उसको। और उसके बाद बात करते हैं Display की, तो Display में ज्यादा बड़ा ऐसा कोई डिफरेंस नहीं है। S23 Ultra में और S24 Ultra में सेम सी Display है, वही LTPO Display हमारे को मिलती है जो वन हर्ट्ज से लेके वन ट्वेंटी हर्ट्ज में शिफ्ट हो जाती है। सिक्स पॉइंट एट इंचेस की डायनामिक एमोलेड टू एक्स Display मिलती है, क्वाड एच डी प्लस रेजोल्यूशन है, one four four zero by three one two zero इसका रेजोल्यूशन है, मतलब तगड़ी Display दिखाई देती है, कलर गैमेट भी तगड़ा मिलता है, hundred percent D C I P three colour gamut है, मतलब कलर्स वलर्स इतने बढ़िया दिखाई देते हैं। आप कंटेंट देख रहे हो, यूट्यूब ओटीटी वगैरह देख रहे हो, इसके अंदर H D R ten plus का भी सपोर्ट है, हाई डायनेमिक रेंज वाला कंटेंट आप देख रहे हो उसके अंदर भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। यहाँ पे हमारे को कंट्रास्ट रेशियो बढ़िया मिलता है, कलर डेप्थ हमारे को अच्छी मिलती है। लेकिन जब कलर की बात हो ही रही है ना, अगर इसके कलर्स को S23 Ultra के कलर से कंपेयर करते हैं ना, तो भाई S24 Ultra के कलर्स मेरे को फ्लैट लगे। S23 Ultra के अंदर ज्यादा पंची कलर्स दिखाई देते हैं। जैसे साइड बाय साइड आप आइकन्स के कलर देखो, आइकन्स थोड़े से पंची दिखाई दे रहे हैं, वही same icons S24 Ultra पे थोड़े से फ्लैट है। यही फर्क मैंने वीडियो में भी देखा, हमने सेम वीडियो प्ले करी है, S24 Ultra के अंदर वो पंचीनेस सी मिसिंग है, मतलब जो S23 Ultra में बढ़िया वाइब्रेंट दिखाई देती है। और इसका मेरे को रीजन लगा जो एंटी रिफ्लेक्टिव वाली कोटिंग इसके ऊपर लगाई हुई है ना, शायद उसकी वजह से ये है। मतलब ये मैं अंदाजा लगा सकता हूँ, पक्का नहीं कह सकता, हो सकता है फ्यूचर में कोई अपडेट आ जाए उसके बाद ये कलर्स वलर्स को थोड़ा ठीक कर दे। एंड हाँ, मेजर दो डिफरेंसेस और, एक तो Display कर्व से फ्लैट हो चुकी है, और फ्लैट Display के स्क्रीन गार्ड मिलना भाई बहुत आसान है, आराम से मिल जाते हैं, लगवाओ चलाओ, वरना यूवी वाले ग्लास S23 Ultra पर लगाते रहो, कहीं ग्लू इधर घुस रही है, कहीं कुछ हो रहा है। और अब S24 Ultra में वो दिक्कत नहीं है। मैं वैसे कर्व्ड स्क्रीन का ज्यादा फैन हूँ, लेकिन फ्लैट स्क्रीन आने के बाद मेरे को ऐसा कोई डिफरेंस पता लगा नहीं, क्योंकि S23 Ultra curve वाला चला रहा था, S24 Ultra पे शिफ्ट होते एक फील आनी चाहिए थी ना कि कर्व नहीं है कुछ वो, पर वो इतना कोई डिफरेंस क्रिएट हुआ नहीं, तो मेरे को फ्लैट भी अब ठीक ही लग रही है, मतलब कर्व की इतनी कोई जरूरत है नहीं जिंदगी में। और दूसरा बड़ा डिफरेंस भाई ब्राइटनेस, यहाँ पे हमारी 1750 निट्स से बढ़ के 2600 निट्स की ब्राइटनेस हो गया, मतलब अंधाधुन ब्राइट, मतलब बाहर जा रहे हैं फुल धूप में चला रहे हैं फोन, फुल मजे मजे, कोई ब्राइटनेस की कोई दिक्कत नहीं है। मतलब इतने पैसे खर्चने के बाद भी अगर फोन की Display में दिक्कत आए तो क्या फ़ायदा इतने पैसे खर्चने का? फ्लैगशिप मामला है भाई साहब। Kidney gone. और यहाँ पे बात करते हैं Multimedia Experience की, तो इसके अंदर हमारे को वाइड वन एल वन का सपोर्ट मिलता है, यानी कि मैक्सिमम रेजोल्यूशन पे सारे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पे आप कंटेंट एंजॉय कर सकते हो। जैसे यूट्यूब पे फोर के सिक्सटी एचडीआर का सपोर्ट यहाँ पे मिलता है, नेटफ्लिक्स के अंदर हमारे को एचडीआर का सपोर्ट मिल जाएगा, डुअल स्टीरियो स्पीकर्स यहाँ पे हमारे को मिल जाते हैं, डॉल्बी एटमॉस का यहाँ पे सपोर्ट मिलता है। डॉल्बी वाला कोई भी डिवाइस कनेक्ट करना हो, फोन से कनेक्ट करोगे बढ़िया आउटपुट मिलेगा। डॉल्बी एटमॉस के ऑप्शन भी मिल जाते हैं इसकी सेटिंग्स के अंदर, जैसे आप देख सकते हो ऑटो, मूवी, म्यूजिक वगैरह, जिस टाइप का कंटेंट आपको एंजॉय करना वो यहाँ पे आप सेटअप कर सकते हो। और जो इसके स्पीकर्स हैं वो एकेजी की तरफ से ट्यून्ड है। S twenty three ultra से S twenty four ultra पे स्पीकर्स में इतना बड़ा जंप नहीं है, लगभग सेम सी आवाज फील होती है, जबकि इन्होंने ग्रिल थोड़ी चेंज कर दिया, अब थोड़ी ओपन ओपन सी ग्रिल है, पहले ऐसे छेद छेद वाला हिसाब किताब था। और भाई साहब तकनीकी बातचीत, फ्लैगशिप मामला, स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री हमारे को इस फोन के अंदर मिलता है, जो हमारा octa core four nanometer based processor है। एंड यहाँ पे यूएफएस 4.0 स्टोरेज का सपोर्ट मिल जाता है and twelve GB L P D D R five X RAM हमारे को मिलेगी, एकदम फास्ट फास्ट हिसाब किताब, एकदम किडनी भाई साहब। और Connectivity के मामले में जो इसका टाइप सी पोर्ट है वो यूएसबी 3.2 जेन 1 वाला है, यानी कि आप पीसी से कनेक्ट करोगे, डेटा ट्रांसफर करोगे, fast speed data transfer speed आपको मिलेगी। एंड इसके टाइप सी पोर्ट से Display आउटपुट भी आप ले सकते हो, बड़ी स्क्रीन पे कनेक्ट करके आपको फोन मिरर करना हो, वायर्ड मतलब एकदम बिल्कुल लेटेंसी वाला मामला नहीं, और डेस्क मोड भी आप चला सकते हो। बाकी यहाँ पे वाईफाई सेवन एंड ब्लूटूथ वर्जन 5.3 का सपोर्ट मिलेगा, एनएफसी का भी सपोर्ट है इसके अंदर, फाइव जी फोन हमारा, सारे फाइव जी के बैंड हमारे को इसके अंदर मिलता है, एकदम Connectivity में कोई दिक्कत नहीं आएगी। एंड ये पहला नॉन पिक्सल फोन है जिसके अंदर आप डुअल ई सिम लगा सकते हो। पहले सिर्फ गूगल पिक्सल के फोन में होता था, मतलब फिजिकली दो सिम आपको लगानी है वो तो लगी जाएंगी, अगर फिजिकल सिम नहीं है, दो ई सिम है आपके पास, तो दोनों की दोनों इसके अंदर रजिस्टर हो जाएगी, लेकिन टोटल सिम दो ही लगेंगी, या तो दो फिजिकल लगा लो या दो ई सिम लगा लो, चार नहीं लगा सकते। और जैसे कि फ्लैगशिप फोन है, सारे इंपॉर्टेंट सेंसर हमारे को इसके अंदर मिल जाते हैं। और यहाँ पे सेंसर की बात चली रही है, इसका फिंगरप्रिंट सेंसर भाई साहब ऐसा इतना फास्ट एकदम खुलता जा रहा है। और इसके जो फिंगरप्रिंट सेंसर की पोजीशन है ना वो भी मेरे को सही लगी, मतलब एकदम कंफर्टेबल रहता है खोलने में। और जैसे कि samsung का स्मार्टफोन है, नॉक Security हमारे को मिलेगी, एकदम काफी सिक्योर है as compare to other Android smartphones. और सबसे बड़ा प्रॉमिस samsung की तरफ से भाई, Security एंड ओएस अपडेट सात साल के। गूगल के बात कह रहे हैं भाई साहब, वेयर्स my cap, ला के दो। वैसे सात साल तक कोई फोन चलाता है, मतलब तुम चलाओगे कोई फोन सात साल तक या वो जिंदा रहेगा। वैसे ये चीज आपके ना सेकंड हैंड फोन बेचने में काफी काम आएगी, इसकी वैल्यू ज्यादा रहेगी। एंड अब बात करते हैं Performance की, तो हमने इसके अंदर बेंचमार्क्स निकाले। अंतुतु बेंचमार्क के अंदर हमारे को 1.5 मिलियन के आसपास S twenty three ultra में स्कोर मिला एंड 1.7 इवन 1.8 मिलियन के आसपास हमारे को S twenty four ultra में स्कोर निकल गया है। फिर उसके बाद वाइल्ड लाइफ एक्सट्रीम स्ट्रेस टेस्ट हमने यहाँ पे किया, उसके अंदर भी S twenty four ultra में ऑब्वियसली थोड़े बेटर स्कोर्स निकल गया है। एंड लास्टली हमारा गीकबेंच 6, इसके अंदर भी अच्छा खासा डिफरेंस है स्कोर्स में। तो यहाँ पे नंबर्स के मामले में तो स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री अच्छे नंबर्स निकाल के दे रहा है, बट यस रियल लाइफ में इतना ज्यादा डिफरेंस पता नहीं चलता दोनों फोन्स के अंदर अगर आप बेसिक टास्क वगैरह करते हो तो। तो भाई नंबरों से आपको पता चल गया होगा किस लेवल की Performance निकाल के देगा, मतलब इतना पैसा डाला है तो एकदम मतलब फुल मक्खन हिसाब किताब है। आपको यूआई चलाना हो, यहाँ पे एनिमेशन वगैरह एकदम स्मूथ है, कोई यहाँ पे लैग वैग नहीं होता, कोई ग्लिच विलिच नहीं है फोन के अंदर। S twenty three ultra के बाद मैं S twenty four ultra पे आया हूँ, मुझे इतना बड़ा ज्यादा कोई डिफरेंस लगा नहीं यहाँ पे यूआई के अंदर। Android 14 out of the box हमारे को ये फोन मिलेगा। और भाई सात साल के Updates, एंड्रॉइड 21, 21 तक आप इसको चला पाओगे अगर तब तक सही सलामत टिक गया आपके पास तो। Updates में कोई दिक्कत नहीं है। और अगर ओएस यूआई के बारे में डिटेल में बात करते हैं तो देखो बाकी सब कुछ तो सेम है, लेकिन कुछ थोड़े बहुत फीचर्स एक्स्ट्रा है। जैसे हमारे को ऑलवेज ऑन Display के ऊपर वॉलपेपर मिल जाता है, जैसे सेम टू सेम आईफोन के अंदर है। और इसको आप चाहो तो ऑफ भी कर सकते हो। ऑलवेज ऑन Display के ऑप्शन के अंदर जाके ना यहाँ पे हमारे को शो लॉक स्क्रीन वॉलपेपर आता है। इसको जैसे अगर हम ऑफ करेंगे तो हमारा ट्रेडिशनल स्टाइल से आ जाएगा, जो मेरे को पर्सनली पसंद आता है। वो वॉलपेपर वाला मतलब ना ऐसा लगता है कैसे बत्ती सी बुझा के रख दियो फोन के अंदर कि वो चल रहा अपने आप में। एक इसके अंदर मेरे को बढ़िया फीचर मिला, आप एडवांस फीचर के अंदर जाओगे ना, उसके बाद हमारे को लैब्स मिलेगा। लैब्स के अंदर हमारे को यहाँ पे ना फोटो एम्बिएंट वॉलपेपर मिलता है। इसको आप यहाँ पे ऑन कर दोगे ना, यहाँ पे चेंज वॉलपेपर पे आप टैप करोगे एंड यहाँ पे फोटो एम्बिएंट के एक ऑप्शन आपको दिख जाएगा। इसके ऊपर लैब्स भी लिखा हुआ है। यहाँ पे अपनी गैलरी से आप कोई भी फोटो सेलेक्ट कर दो। फॉर एग्जाम्पल जैसे हमने ये वाली फोटो सेलेक्ट कर दी है यहाँ पे, और जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे को बारिश का इफेक्ट मिल रहा है, क्योंकि हमारे शहर में इस टाइम पे बारिश हो रही है। तो जिस टाइप का वेदर चल रहा होगा ना आपके शहर में, उसके हिसाब से यहाँ पे हमारे को इफेक्ट मिलेगा, जो भाई बहुत ही कूल लगता है। और भाई अगर samsung का गैलेक्सी फोन अगर आपके पास है, सिर्फ S24 series नहीं, गैलेक्सी का कोई भी फोन, ये बोनस पार्ट है आपके लिए। यहाँ पे samsung स्टोर में हमारे को ना गुड लॉक करके एप्लीकेशन मिल जाती है, और इसके अंदर भाई थीम पार्क मिलेगा, पेंटास्टिक मिलता है, वंडरलैंड, लॉक स्टार, इतने सारे फीचर्स है ना। मतलब थीम पार्क के अंदर आप कस्टमाइज अपनी थीम बना सकते हो, कीबोर्ड कस्टमाइज करना हो, quick panel, icon, volume panel, भाई सबके कलर्स वलर्स बढ़िया आराम से चेंज कर लो। पेंटास्टिक मिल जाएगा। स्टाइलस के फीचर्स यहाँ पे हम कस्टमाइज कर सकते हैं, किस टाइप से आपको दिखना चाहिए, क्या कुछ है। एंड उसके अलावा lock screen, keys cafe, navigation stop, भाई बहुत कुछ, ये सब आप यहाँ पे कर पाओगे only on Samsung Galaxy smartphones, Galaxy. और एक चीज आप नोटिस करो, मेरा जो वॉल्यूम बार है वो कितना प्यारा दिखाई दे रहा है, ये मैंने कस्टमाइज किया था। इसके अंदर एक एप्लीकेशन मिली थी मेरे को साउंड असिस्टेंट करके, ये भी गुड लॉक लैब्स वालों की है। यहाँ पे वॉल्यूम पैनल हम कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे को फ्लेक्स यूआई करके ऑप्शन मिल जाता है और उसमें डिफरेंट डिफरेंट हमारे को यूआई मिल जाएंगे वॉल्यूम वाले। आपको बार रखना है, नॉब रखना है, बार रखोगे तो दुनिया भर के ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएंगे। और अपने हिसाब से कलर आप सेलेक्ट कर सकते हो, मतलब जैसा फोन का कलर है वैसा वॉल्यूम नॉब करना हो। देखो भाई ये जो फ्लैगशिप फोन है ना, ये डे टू डे यूसेज में तो बढ़िया चलते हैं, लेकिन असली Performance पता चलती है गेमिंग से। तो गेम टेस्ट करने तो भाई बनते हैं, और S23 Ultra से तो कंपेयर करना बनता ही है। स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 और 8 जेन 3 में कितना डिफरेंस आ रहा है एफपीएस में, टेम्परेचर में और सारी चीजें। तो यहाँ पे सबसे पहले टेस्ट कर रहे हैं बीजीएमआई। दोनों फोन्स के अंदर हमारे को स्मूथ पे 90 एफपीएस मिल जाते हैं, बाकी balanced, HD, HDR, ultra HDR पे आप एक्सट्रीम एफपीएस यानी कि 60 एफपीएस पे खेल सकते हो। और यहाँ पे हम 90 एफपीएस वाली गेमिंग करके देखेंगे कि कितने स्टेबल फ्रेम रेट दोनों फोन निकाल पाएंगे। और यहाँ पे बढ़िया 90 स्टेबल एफपीएस की गेमिंग हो रही है स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 में भी और स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 में भी। ज्यादा कुछ एज सच Performance में डिफरेंस नहीं आया बीजीएमआई के अंदर। फिर हमने टेस्ट किया कॉल ऑफ ड्यूटी, यहाँ पे लो पे हमारे को अल्ट्रा फ्रेम रेट मिल रहा है, मीडियम पे भी अल्ट्रा फ्रेम रेट मिल रहा है और बाकी अलग अलग सेटिंग्स में मैक्स फ्रेम रेट मिलता है। और अल्ट्रा ही फ्रेम रेट इसके अंदर मैक्सिमम मिल रहा है, जिसके अंदर हमारे को स्टेबल 60 एफपीएस वाली गेमिंग मिलती है। यहाँ पे मेरे को उम्मीद थी भाई 90 एफपीएस वाली या 120 एफपीएस वाली सीओडी में गेमिंग होनी चाहिए थी, तभी मैंने एक तरफ डेथ मैच चलाया और एक तरफ बैटल रॉयल चलाया। यहाँ पे 60 स्टेबल फ्रेम रेट ही हमारे को मिलेंगे। हो सकता है फ्यूचर में कोई अपडेट वगैरह आ जाए। उसके बाद लास्टली हमारा गेंशिन इंपैक्ट, हाईएस्ट सेटिंग हमने यहाँ पे सेट करी है और फ्रेम रेट को हमने 60 एफपीएस करा है और यहाँ पे हमारे को बढ़िया 55-60 एफपीएस वाली गेमिंग मिल रही है। नॉर्मल इधर उधर भागते हैं तो 60 फ्रेम रेट आता है और जहाँ पे कॉम्बैट वगैरह होता है तो वहां पे 55 54 एफपीएस।
पे ड्रॉप हो जाता है। मैंने एक चीज नोटिस करी, S24 ultra में ज्यादा फ्रेम ड्रॉप है as compare to S23 ultra. और यहाँ पे जो डिवाइस के टेम्परेचर आप देख सकते हो, जो सीपीयू है एट जेन थ्री थोड़ा ज्यादा ठंडा चलता है। और अगर फोन के बॉडी टेम्परेचर्स की बात करते हैं तो हमारे को दोनों फोन्स में लगभग सेम ही टेम्परेचर मिल रहे थे, थर्टी टू थर्टी फाइव के आसपास सेंटर में। लेकिन जहां पे हमारा चिपसेट होता है ना, वहां पे थोड़े ज्यादा टेम्परेचर हमारे को मिलते हैं, अराउंड thirty eight, thirty nine, even forty degrees के आसपास। और ये आधे एक घंटे की गेमिंग के बाद टेम्परेचर है, तो अगर आप लंबी गेमिंग करोगे तो आपको थोड़ा सा वार्म फील होगा अपने हाथ में। और यहाँ पे बैटरी में कोई चेंज नहीं है, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी हमारे को मिलेगी S24 ultra के अंदर। फोर्टी फाइव वॉट की चार्जिंग ये सपोर्ट करता है और डब्बे में चार्जर नहीं आता है, चार्जर आपको अलग से लेना पड़ेगा। ये इकोसिस्टम बचाने के लिए हम चार्जर निकाल रहे हैं और चार्जर हम अलग से बेच रहे हैं। इकोसिस्टम बच रहा है, कैसे बच रहा है आप मुझे कमेंट करके बताओ। <laughs> बाकी 15 वॉट की वायरलेस चार्जिंग ये फोन सपोर्ट करता है, 4.5 वॉट की रिवर्स वायरलेस चार्जिंग हमारे को मिल जाएगी। छोटी मोटी चीजें चार्ज करने के लिए ठीक है। एंड अब भाई बात कर लेते हैं सबसे हाईलाइटिंग फीचर जिसके लिए फ्लैगशिप फोन्स बिकते हैं भाई, कैमरास। और यहाँ पे camera के अंदर ज्यादा चेंजेस नहीं है बट ज्यादा है भी, क्योंकि इसका जो प्रोसेसर है वो डिफरेंट हो चुका है, पिक्चर्स की प्रोसेसिंग डिफरेंट हो चुकी है। एंड यहाँ पे मैंने S23 ultra से कंपेयर भी करा है और मेरे को कई जगह तो लगा कि हाँ कुछ नया हुआ है, और कई जगह ऐसा लगा कि कुछ नया नहीं हुआ है। तो यहाँ पे अगर टेक्निकली दोनों कैमरास को कंपेयर करते हैं तो इतना बड़ा कोई डिफरेंस नहीं है। पेरिस्कोप लेंस को अगर देखें तो यहाँ पे 50 मेगापिक्सल का हो चुका है। पहले 10x zoom मिलता था, अब 5x zoom मिलता है। और तुम्हारे दिमाग में और मेरे दिमाग में सेम सवाल आया था कि भाई अगर 5x वाले को मैं 10x तक जूम करता हूं तो मेरे को क्वालिटी पहले से बेटर मिलेगी, क्योंकि सेंसर का साइज भी तो बढ़ गया ना। तो भाई यस, यहाँ पे हमारे को 50 मेगापिक्सल पेरिस्कोप लेंस से हमारे को बेटर फोटो मिलती है S24 ultra में, अगर S23 ultra से हम कंपेयर करते हैं। यहाँ पे मैंने बहुत सारे सैंपल्स लिए जो आप अपने सामने देख सकते हो। यहाँ पे 10x पे ऑप्टिकल जूम पे फोटो खींचते हैं ना तो S24 ultra ज्यादा बेटर इमेज देता है as compare to S23 ultra. यहाँ पे हमारे को ज्यादा डिटेलिंग मिलती है, ज्यादा शार्प फोटोज मिलती है एंड ये ज्यादा बेटर लुकिंग फोटोज हमारे को मिलती है। और उसके बाद बात कर लेते हैं फ्रंट camera की। यहाँ पे S23 ultra और S24 ultra के फ्रंट camera में कोई डिफरेंस नहीं है। फिर चाहे आप नॉर्मल मोड वाली फोटोज देख लो, यहाँ पे कलर टोन का माइनर सा डिफरेंस है, लेकिन लगभग सेम सी फोटोज फील होती है। एंड अगर पोर्ट्रेट मोड की बात करते हैं तो पोर्ट्रेट मोड पहले बढ़िया था, अभी बढ़िया। यहाँ पे एज डिटेक्शन वगैरह बढ़िया मिल जाती है, पीछे ब्लर ब्लर बढ़िया हो जाता है, काफी नेचुरल सा ब्लर डालता है और बालों का डिटेक्शन भी अच्छा खासा हो जाता है। किसी किसी जगह नहीं होता जहां पे ज्यादा ही बालों का गुच्छा जैसा आप मेरा देख सकते हो, एकदम जैसे ब्लरी कर दिया। लेकिन वैसे मैं कह सकता हूँ पोर्ट्रेट मोड में फ्रंट कैमरास बढ़िया है। एंड यहाँ पे हमारे लो लाइट के सैंपल्स है फ्रंट camera के। लो लाइट में भी लगभग सेम ही Performance निकल के आ रही है, नॉर्मल में भी पोर्ट्रेट में भी। फ्रंट camera में ऐसा कोई जंप नहीं है, सेम ही Performance मिलती है हमारे को। और फिर कर लेते हैं मेन camera की बात। मेन camera के अलग अलग सैंपल्स हमने लिए हैं, जैसे 0.6x हो गया, 1x हो गया, 3x हो गया। और यहाँ पे फोटोज के अंदर बिल्कुल नेग्लिजिबल डिफरेंस है। अगर आप ध्यान से देखोगे थोड़ा सा कलर टोन्स का तो डिफरेंस कहीं ना कहीं आपको फील होगा कि हाँ थोड़ा S24 ultra में ज्यादा पंची साइड कलर्स हमारे निकल के आते हैं, S23 ultra में थोड़े कहीं ना कहीं फ्लैट फील होते हैं, थोड़े ज्यादा सोशल मीडिया सेंट्रिक फोटोज मैं कह सकता हूँ S24 ultra निकाल के दे रहा है। लेकिन ये जो डिफरेंस है ना बहुत गौर से देखने पे दिखता है, ऐसा नहीं है कि हाँ भैया आपने फोन चेंज करा और एकदम फोटोज में बहुत ही बड़ा डिफरेंस, बहुत ही ड्रास्टिक डिफरेंस आ गया। इतना लंबा चौड़ा सच कोई डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे काफी सारी लो लाइट में हमने फोटोज निकाली है, लो लाइट में यहाँ पे हमारे को सेम सी ही Performance मिलती है। लेकिन एक जगह मुझे बड़ा डिफरेंस लगा, एक होटल सिल्वर रॉक करके फोटो में खींच रहा था, S23 ultra ने ज्यादा बेटर प्रोसेस किया और S24 ultra में बहुत ही ज्यादा ब्लर हो गया था। और ये एक बार नहीं, मैंने मल्टीपल टाइम्स फोटो खींची, मल्टीपल टाइम्स सेम ही रिजल्ट आ रहे थे। और अगर डायनामिक रेंज की बात करते हैं तो सन और क्लाउड की फोटोज मैं लेके देख रहा था, काफी अच्छी खासी डिटेलिंग हमारे को मिल जाती है। पोस्ट प्रोसेसिंग दोनों फोन्स की अच्छी है, बट कहीं कहीं जगह कलर्स ना डिफरेंट प्रोसेस हो रहे हैं दोनों फोन्स में, और देखा जाए तो दोनों ही बढ़िया लग रहे हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और उसके अलावा काफी सारे सैंपल्स लिए एंड ये जो कॉर्न वाला सैंपल है ना, आप देख सकते हो जो थ्री एक्स में है, S24 Ultra के अंदर कॉर्न्स का जो कलर है वो थोड़ा फ्लैट साइड है, लेकिन S23 Ultra में थोड़ा पंची साइड निकल गया। ये चीज मैंने मल्टीपल फोटोज में देखी है कि S24 Ultra में कई जगह बहुत अच्छे कलर्स निकलते हैं, कई जगह थोड़े से फ्लैट साइड हो जाते हैं। इतना ज्यादा कंसिस्टेंटली काम नहीं करता S24 Ultra, क्योंकि अभी कोई सॉफ्टवेयर अपडेट वगैरह भी नहीं आया। हो सकता है फ्यूचर में सॉफ्टवेयर अपडेट से ठीक हो जाए। S23 Ultra हमारा एक साल पुराना फोन है, काफी स्टेबल तरीके से काम करता है। एंड यहाँ पे काफी सारे लो लाइट के सैंपल्स आप अपने सामने देख सकते हो। एंड ओवरऑल मेरा कंक्लूजन यही है, camera में इतना बड़ा जंप नहीं है। यहाँ पे हमारे को लगभग हमारे को सेम ही Performance मिलती है दोनों फोन्स में। ऐसा नहीं है कि आप S23 Ultra के बाद S24 Ultra पे सिर्फ camera के लिए जंप करना चाहोगे तो मैं कहूंगा ना, मत करना। और यहाँ पे camera की ऐप भी हमारे को सेम मिल जाती है, वही नीचे फोटो मोड्स, वीडियो मोड्स वगैरह हमारे को मिल जाएंगे। मोर के अंदर जाओगे तो हमारे को सारे वही सेम फीचर्स मिल जाते हैं। एक्सपर्ट रॉ भी आप इसके अंदर डाल सकते हो, जैसे S23 Ultra में आप डाल पाते हो। तो सारा कुछ लगभग हमारे को सेम ही मिलता है। एक मेजर डिफरेंस के जो भाई किसी ने कवर नहीं करा, जो मेरे को सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती थी S23 Ultra पे, अगर मैं फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे वीडियो बनाता हूँ ना, तो यहाँ पे कोई भी लेंस शिफ्ट का ऑप्शन यहाँ पे हमारे को नहीं मिलता। अगर वन एक्स पे रिकॉर्डिंग शुरू हुआ है तो रिकॉर्डिंग रोकनी पड़ेगी लेंस चेंज करने के लिए, वरना रेगुलर नहीं कर सकते। उस चक्कर में iPhone 15 Pro से मेरे को रिकॉर्डिंग करनी पड़ती थी। लेकिन S24 Ultra में फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे भी आप लेंसेज चेंज कर सकते हो, zero point six X, one X, जिस भी लेंस में चेंज करो एकदम बढ़िया व्लॉगिंग में आगे पीछे हिसाब किताब, बार बार रिकॉर्डिंग रोकने की जरूरत नहीं पड़ती। ये हमारा S23 Ultra पे भी होता था, लेकिन फोर के थर्टी में, फोर के सिक्सटी में नहीं होता था, वो अब इसमें हो चुका है। हो सकता है S23 Ultra में कोई सॉफ्टवेयर अपडेट आ जाए और उसके बाद उसके अंदर भी ये चीज होने लगे, क्योंकि ये सॉफ्टवेयर बेस्ड है, चाहे तो ब्रांड कर सकता है, क्यों नहीं करता, ये तो samsung ही जाने। <laughs> तो भाई ये था पूरा रिव्यू S24 Ultra का मेरी तरफ से। एंड अगर आपके माइंड में क्वेश्चन है कि आपके पास S23 Ultra और आपको S24 Ultra लेना चाहिए, तो सिंपल सा मेरा आंसर है, अगर जो AI फीचर्स मैंने आपको दिखाए उनका आपको काम है तो ही आप अपग्रेड करना, वरना फोन आपको सेम टू सेम फील देने वाला है। वो ही यूआई चलने में वैसा, S-Pen, cameras में भी इतना डिफरेंस नहीं है, सारा कुछ मैंने आपको दिखा दिया, बैटरी शैटरी सब सब के अंदर सेम है, बस थोड़ी बहुत लुक्स और कलर्स आपको डिफरेंट मिल जाएंगे। अगर वो अपील करते हैं तो, तो चले जाओ, वरना AI फीचर्स के अलावा कुछ भी ऐसा मतलब बड़ा जंप नहीं है। अगर आप S22 Ultra चला रहे हो तब आपको अपग्रेड करना है तो यस, मतलब बिग यस है, आप जा सकते हो, आपको बहुत बड़ा चेंज फील होगा। और अगर आपको iPhone 15 Pro के साथ S24 Ultra का comparison चाहिए तो मेरे को आप कमेंट सेक्शन में बताओ। अगर आप नहीं बताओगे मैं तब भी बनाऊंगा, मुझे पैसे पूरा करना है इस फोन के, ठीक है। पसंद आई वीडियो लाइक मार देना, कोई सजेशन क्वेरी या फीडबैक उसके लिए कमेंट करो, और वीडियो कैसी लगी वो भी जरूर बताना। अगर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए bye.
For granted, and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got it.